<coughs> दिन तो दिन रात में भी लू बह रही है। भाभी, रोटी बना दी क्या? माँ, बाबूजी और भैया तीनों की थाली में रोटी नहीं है। देखो ना सोनम, इतनी लू बह रही है, बड़ी मुश्किल से दो रोटी उतारी है तवे की। पहले माँ जी और ससुर जी को दे आओ। जी भाभी। कूड़ेदान के बिल्कुल पास में कविता चूल्हा डालकर खाना बना रही थी और वहीं फुटपाथ में ही सास ससुर मजबूरी में बैठकर खा रहे थे। तभी सड़क के बीच से चकाचौंध में कई बैंड बाजे वाले बाजा बजाते हुए लाइन में चल रहे थे और एक महँगी मर्सिडीज गाड़ी में अमीर दुल्हन लहंगे में बैठी थी। लगता है किसी की बारात जा रही है। कितना सुहावना लग रहा है सब कुछ।
अरे सारा पैसों का खेल है गंगा, जिसे भगवान ने संपत्ति दी है, वो शादी ब्याह में कितना खर्च करते हैं। पता नहीं मेरी लाडो को कैसा घर और वर मिलेगा।
ये सोचकर बूढ़े नारायण की आँखें अपार गरीबी के बोझ से भर जाती हैं। इस दुनिया में कई लोग संपत्ति वाले हैं तो कितने ऐसे गरीब लोग भी हैं जिनके पास खुद का रहने का घर तो दूर कुछ भी नहीं। नारायण का परिवार भी उन्हीं में से थे जो कूड़ेदान में ही बसेरा डालकर दिन गुजार रहे थे। क्योंकि ना तो प्रदीप के पास काम धंधा था और ना ही इतनी कमाई कि किराए का घर लेके कमाने खाने का खर्चा ही उठा सके। पूरा परिवार कूड़ेदान में ही कचरा बीन कर झोपड़ी में सोता था। पापा जी, आप क्यों दुखी हो रहे हैं? देखिएगा मेरी ननद का रिश्ता अच्छे खानदान में होगा, अच्छे घर में। बहू, ये केवल फ़िल्म में होता है। असल ज़िंदगी में गरीब घर की लड़की गरीब परिवार में ही ब्याही जाती है। कोई अमीर किसी गरीब की लड़की का हाथ क्यों थामेगा? और हमारी तो औकात ही कुछ नहीं है। सास का ये कहना गरीब भाभी के दिल में चाकू की तरह चुप जाता है। वो रात भर अपनी ननद को देखकर चिंता में आँसू बहाती है। भगवान, बेशक मेरी शादी गरीबी में हो गई, लेकिन मेरी ननद को अच्छा परिवार देना जहाँ खुशियाँ ही खुशियाँ मिले। सूरज की किरण फूटने के साथ सब उठकर काम धंधे में लग जाते हैं, जिसमें बुढ़ापे की अवस्था में सास ससुर कूड़ा बीनते हैं और नंद भाभी सामने की सड़क में झाड़ू लगाती हैं। सोनम, मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है तुम झाड़ू मत लगाया करो, मैं और तुम्हारे भैया कर लेंगे। लेकिन भाभी, इसमें क्या बुराई है? करने दीजिए, वैसे भी चोरी थोड़ी कर रहे हैं। तभी सड़क पर से गुजरता हुआ एक आदमी इश्तेहार दे के जाता है।
ये लो बहन जी।
ये क्या है भाई साहब?
सरकार ने गरीब लड़कियों के लिए पास ही में सरकारी सेंटर खुलवाया है, जहाँ मेहंदी, सिलाई, कंप्यूटर कोर्स ऐसे बहुत सी चीज़ें सिखाई जा रही हैं, वो भी फ्री में।
कविता अपनी गरीब ननद के लिए बेहद खुश होती है। जब सरकार हम गरीबों को सुविधा दे रही है तो तुम्हें भी फ़ायदा उठाना चाहिए। मेरी प्यारी ननद, वैसे भी पढ़ाई लिखाई के साथ साथ में कुछ हुनर रहेगा तो आगे दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है भाभी, मगर मेरी शर्त है, आप मुझे मदद करने देंगी अपनी। तुम भी ना जिद्दी बहुत हो। चलो ठीक है। कविता जल्दी जल्दी चिलचिलाती धूप में सड़क साफ़ करके पसीने में भीगी, पुराने से सलवार कमीज पहने नाम लिखाने आ जाती है। जहाँ नितिन नाम का एक नौजवान सा लंबा चौड़ा लड़का बैठा था, तभी झिझकते झिझकते सोनम अपने चेहरे का पसीना पोंछती हुई बोली, जी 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 नमस्ते। वो मुझको नाम लिखवाना था कोर्स में?
हाँ जी, नाम बताइए।
स, सोनम।
ठीक है, आप कल से आ जाना।
अगले दिन से सोनम पूरा ध्यान लगाकर कंप्यूटर सिलाई मेहंदी तीनों कोर्स सीखती है और उधर कूड़े के घर लौट कर भी काम करती है। यूँ ही दिन गुजरने लगता है फिर एक दिन भाई प्रदीप कहता है
माँ, पिताजी सोनम के लिए एक रिश्ता बतलाया है, वो सामने मंदिर वाले पंडित जी ने।
अच्छा फिर तो तू उन्हें बुला ले। इस गरीबी में हमारी बेटी का कोई हाथ थाम ले, बस और क्या चाहिए? अगले ही दिन कम्मो अपने बेटे रमेश के साथ सोनम को देखने आती है। कविता उन्हें नाश्ता पानी कराती है। जी नाश्ता लीजिए।
शुक्रिया शुक्रिया। बहू, सोनम को ले आ।
जी बाबूजी। सोनम नज़र नीचे किए सामने आती है, तभी रमेश उसे घूर घूर कर देखने लगता है। सोनम के भैया, आपको लड़का हमारी सोनम से ज़्यादा उम्र का नहीं लग रहा है?
हाँ मगर थोड़ा बहुत फ़र्क तो चलता ही है कविता।
तभी कम्मो मुँह फाड़ कर दहेज मांगती है। तो देखो भाई साहब, बहन जी, वैसे तो आपकी लड़की मुझे पसंद है, मगर अपने बेटे के लिए सोने की चेन, अंगूठी लूँगी और हाँ फर्नीचर का सामान भी चाहिए। बेटे की दूसरी शादी है, इसलिए अभी अभी तोड़कर झुग्गी बनवाई है। क्या? आपका बेटा विधुर है? आपने सोचा भी कैसे अपनी कुंवारी ननद की शादी हम किसी शादीशुदा से करेंगे? और सिर्फ़ जीने और खाने की ज़िंदगी नहीं देनी, इतना तो हम ही कर लेंगे। अच्छा तो तुम लोग बड़े धुरंधर धन्ना सेठ हो ना, जो महल का राजा आएगा इससे शादी करने के लिए। खुद के सर पर तो एक छत भी नहीं है, बड़े आए हाँ। बिल्ली के ख्वाब में छींछड़े। चल बेटा। वो औरत सुनाकर चली जाती है और लाचारी के भाव से ससुर ने कहा,
अरे ये क्या क्या बहू तूने, वे लोग मान गए थे। कब तक इसको छाती पर रखेंगे? जवान बेटी बाप भाई के सीने पर पत्थर की तरह होती है।
बाबूजी, इतने लाचार भी नहीं हम। मेरे रहते मैं अपनी ननद को किसी ऐसे का हाथ नहीं थामने दूँगी, जब तक अच्छा रिश्ता नहीं मिल जाता। पूरा परिवार एक के बाद एक रिश्ते देखता तो है, लेकिन उनके कचरे में बसे होने की वजह से कोई उनसे रिश्ता नहीं जोड़ना चाहता। और एक दो हाँ भी करते तो लाखों रुपयों का दहेज मांगते। इधर हर किसी से ठुकराए जाने के कारण सोनम को दिल ही दिल में ठेस लगती है और एक दिन वह सेंटर में सिलाई करते करते यही सोचकर अंदर ही अंदर से सकती है। भगवान, ऐसा मेरे साथ क्यों होता है? गरीब की बेटी जैसे खिलौना है, खरीदने बेचने का एक दहेज लेता है और एक देता है। हर सूरत में बिकती बेटी ही है। <laughs> आह, मेरा हाथ।
क्या हुआ सोनम, तुम ठीक हो?
जी जी मैं ठीक हूँ।
पता नहीं क्यों, पर इसको जरा सी भी दर्द में देखकर मेरा दिल तड़प उठता है। कहीं ये प्यार तो नहीं?
यही सोच लिए नितिन घर आता है। वो बहुत ही अमीर पिता का इकलौता लड़का था।
नितिन वेलकम माय सन कितनी बार तुझे कहा है कि ये एनजीओ छोड़कर डैडी का बिज़नेस संभाल। बट पता नहीं तुझे इन गरीबों की हेल्प की क्यों पड़ी है।
माँ, पिताजी पैसा कमा तो रहे हैं, उतना बहुत है। गरीब की सेवा से बड़ी कमाई नहीं है।
हाँ हाँ तू और तेरा लेक्चर। नितिन सोनम के ख्याल में खोया सा रहता है। अगले दिन सड़क पर जाते हुए सोनम से उसकी टक्कर हो जाती है, जो कि गर्मी में भीगी, बुरे से भेष में मिट्टी धूल में सनी सड़क साफ़ कर रुकी थी। उसे यूँ देखकर नितिन सवाली हो जाता है।
तुम यहाँ? और तुम झाड़ू क्यों लगा रही हो?
सोनम के आँख से सावन की पहली बारिश की तरह आँसू बहने लगते हैं। पेट का सवाल है साहब, उसे भरने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा। और चोरी थोड़ी ना कर रही हूँ, मेहनत कर रही हूँ, उसमें क्या बुराई है? इतने में कचरे की बोरी कंधे पर उठाए भाभी कविता आ जाती है। सोनम, मेरी प्यारी ननद, पता है आज कचरे में बहुत लोहा प्लास्टिक मिला, अच्छी कीमत मिलेगी। आप कौन हैं?
जी नमस्ते, मैं नितिन हूँ। आपसे कुछ बात करनी थी। दरअसल मैं सोनम को पसंद करता हूँ और शादी करना चाहता हूँ। ज़िंदगी भर साथ निभाना चाहता हूँ उसका।
ये सुनकर कविता अपनी गरीब ननद के लिए बहुत खुश होती है। ये तो बहुत अच्छी बात है, मगर क्या आपके माता पिता मानेंगे नितिन जी?
मैं मनाऊँगा। उन्हें बेटा चाहिए तो बहू को अपनाना पड़ेगा।
नितिन सोनम के बारे में अपने घर में बात करता है, जिससे विशाखा बौखला जाती है। नितिन, तू होश में है? प्यार करने के लिए तुझको थर्ड क्लास डाउन मार्केट गरीब लड़की ही मिली थी क्या?
प्यार, अमीरी, गरीबी देखकर नहीं होता माँ। आप एक बार उससे मिल लीजिए प्लीज़ मेरे लिए। जब बेटा इतना कह रहा है तो चलते हैं विशाखा। और वैसे भी हमें तो लड़की शादी करके लानी ही है, फिर वो हमारे परिवार की हो जाएगी।
मुझे मन से विशाखा मान जाती है। अगले दिन वह महँगे महँगे शगुन के साथ कचरे वाले घर में आते हैं, जहाँ गरीब ससुराल वाले सुबह से ही कचरेदान की साफ़ सफ़ाई और उन्हें उठाने बिठाने की व्यवस्था में लगे थे।
जी, नमस्ते, आइए, बैठिए बैठिए, यहाँ बैठिए।
ओ एम जी, कैसी थर्ड क्लास चेयर है। पता नहीं किस कबाड़े में से खरीद कर लाए हैं ये कबाड़ी लोग। तभी हाथों में नाश्ता लिए नज़र झुकाए सोनम हल्के रंग की साड़ी डाले आती है और नितिन के माता पिता के पैर छूती है।
खुश रहो खुश रहो बेटी, भाई साहब, हमको लड़की पसंद है। पर साहब जी, हम गरीब लोग हैं, आपकी जितनी हमारी हैसियत नहीं है, हम लड़की दे पाएँगे लेकिन दहेज नहीं।
श्योर श्योर, मेहमानों का स्वागत तो कर लो आप लोग, कि वो भी नहीं होगा। जितना बन पड़ेगा उससे बढ़कर करेंगे बहन जी, बेटी की शादी है। वे लोग शगुन का जोड़ा देकर रिश्ता पक्का करके चले जाते हैं। छलकते आँसू से कविता कहती है, बड़ी भागों वाली है मेरी ननद, जो एक अमीर घर का रिश्ता आया है, राज करेगी वहाँ, लेकिन अपने ससुराल की इज़्ज़त ये गरीब भाभी नीचे नहीं होने देगी।
कविता सड़क पर झाड़ू लगाती है और तीन चार कोठी में काम पकड़ लेती है, जिससे वो नंद की शादी के लिए पैसे जोड़ने लगती है। इधर बाकी जन भी मेहनत मजदूरी करते हैं और अब हल्दी मेहंदी की रस्म भी शुरू हो जाती है और शादी का दिन भी आ जाता है। इधर गरीब भाई और पिता अपने हाथों से मंडप बनाते हैं और कविता एक पैर पर शादी का सारा काम देखती है। बड़ी धूमधाम से लड़के वाले बारात लेके नोट वारते हुए आते हैं। पता नहीं उन गरीब लोगों ने कैसा इंतज़ाम किया होगा, कहीं हमारी इज़्ज़त का कचरा ना करते हैं उस कचरे में। यही सोचते हुए विशाखा देवी आती है, जो कचरे की जगह को सजा धजा देखकर उसके दिल से सभी गिले शिकवे दूर हो जाते हैं। वहीं भाभी थाली में दूल्हे राजा के पैर धोती है। दूल्हे राजा, आज के बाद मेरे जिगर का टुकड़ा मेरी ननद आपकी हो जाएगी, उसका ख्याल रखिएगा।
भाभी, मैं ज़िंदगी भर सोनम का ख्याल रखूँगा, वादा करता हूँ।
इसी के साथ खुशी खुशी से सोनम नितिन के साथ सात फेरे पड़ते हैं और विदाई के पल दोनों ननद भाभी बिछड़ते हुए ननद बहुत रोती है। <laughs> भाभी, आपने मेरी शादी का खर्चा उठाने के लिए बहुत कष्ट उठाए हैं। Thank you भाभी इस प्यार के लिए। जाओ मेरी प्यारी ननद, सदा खुश रहना, यही शुभकामना है। तभी नर्म लहजे में सास कहती है, चिंता मत करो बेटी, तुम्हारी ननद को बहू नहीं बेटी बनाकर रखूँगी। ये सुनकर सभी के दिल को तसल्ली आ जाती है और फिर खुशी खुशी गरीब ननद अमीर ससुराल विदा होकर चली जाती है। इस तरह एक अमीर परिवार में गरीब ननद का रिश्ता हो जाता है।